तो गाइस आज मैं जो आपके लिए मेक अप लुक लेकर आई हूना वो बहुत ही प्रीटी है आप लुक बिफोर स्किन देख सकते हो इंगेजमेंट मेक अप लुक होने वाला है यह और जो स्किन है आप सबके डिमांड पर ऑईली स्किन है तो आप लुक भी आप यहां पर द यहां पर मोस्टराइजर में अप्लाइ कर रही हूं मोस्टराइजर वैसे तो यह मोस्टराइजिंग प्राइमर है बट बट हमारे पास क्या है जो स्किन है वो ओली है और ओली स्किन में क्या होता है ओपन पोर्स की प्रॉब्लम होती ही होती है क्योंकि ओपन पोर्स स爸 है जो होते हैं बन्स नॐ यह जो भार 선 भी से हमारे उपन पोरस बना जो बना देते हैं ताकी जो प्राइबक्ट होता है वह अंदर अंदर ना चला जाए तो यह भी प्राइमर में भी यूश कर रही हूं कि कि धिसले नों पहले। छो टापी को सा युूस जूस जरु है कि अब हमारा प्राइमर थोड़ा ओप करेंगे। उसके बाद आगे मेक अप करेंगे। तब तक हम थोड़ा सा नैक पर भी ब्रस कर देंगे। इतना प्राडबक्ट ब्रस में होता है। काफी अच्छी होते हैं प्रोडक्ट देखो थोड़ा सा कोश्ली होंगे तो आपका जो रिजल्ट होता है वो भी अच्छा मिलेगा आपको ठीक है और साथी साथ में कवरेज तो आपको अच्छी मिलनी ही है एक दम जो है चीप कॉलिटी के प्रोड़क्त भी यूज नहीं करन कि अहले से मेरे पास पड़े थे तो वह यूज करिए इस तरीके से फिर इसको हलका जहम डब डब कर देंगे देखो कलर करेक्टर जो है मैंने बहुत कम यूज किया इसके बाद फाउंडेशन में यूज करूंगे मेकप स्टूडियो का शेड नंबर देखो बता के भी कोई फाइदा नहीं है क्योंकि जो स्किन टोन होता है वो हर क्लाइंट का अलग-अलग होता है तो आपको क्या करना है अपना आपका जो क्लाइंट चेयर पर बैठ है आप उसके नेक पर ध्यान दीजिए ठीक है आपका जो फांडेशन होना चाहिए उसके नेक से मिलता जुलता ह बोस्कों ब्रॉन बंड़ा है कितना बड़ा होता है भूंट ब्रॉइक्ट कितना बड़ा होता है वहां मेकप नहीं कर सकते हैं तो आपको क्या कर नेक के लहां एक अप्लिडेशन लेना है और उसको फेस कर 전 यह देख सकते हैं और beauty blender या फिर brush में जो बचा कुछा product होता है वो आपको front neck पर अच्छे से जो है लगा देना एक्स्ट्रा नहीं लेना है आपको जो उसमें लगा है वही उसमें अप्लाइ करना है तो यह सारी चीचे मैं आप लोग को इसलिए बता रही हूं कि छोटी छोट हमारे मेंटप को काफी हद तक अच्छा बनाती है अब आते हम concealing की तरफ highlighting की तरफ जो की highlighting होगी बड़ concealer से ठीक है तो यहां पर मैं यूज करी हूँ Swiss beauty का concealer आप यहां पर भी मैं बोलूँगी अपने budget के हिसाब से आप लोग कुछ भी कर सकते हो ठीक है अब आपने यहां प लें आजएंगेले लेजनें के इस जाहाँ किया इस तो यह तो पॉइंट यह एरिया हमें हाइलाइट हो के मिलेगा दूसरा है कि जो इस तरीके बहुत बगाए इस तरीके से तो फेस पर ही इतना चल जाता है अभी हमें आट नहीं है इसके बाद देखे ब्यूटी ब्लेंडर पर जो प्रॉडक्ट है वो हम नेक पर अप्लाई कर देंगे इससे हमारा जो नेक और फेस का जो कलर टोन है वो एक जैसा हो जाएगा इसके बाद देखे बहुत क्यूट सा लुक होता है इंगेजमेंट का लुक तो यहां पर हमें लिक्विड ब्लश यूज काना बहुत जरूरी है और जैसे स्किन टोन फेयर है तो हम पीच की तरफ जाएगे जब भी आपके पास स्किन टोन फेयर होता है तो कोसिस करो पीच की जाओ ठीक है नोस पर भी थोड़ा सा प्लाई कर देंगे ताकि थोड़ा सा क्यूट सा प्यारा सा लुक होता है और इनकी जो रील है ना काफी ज़्यादा व्यूज आयते उसमें इनों ने कहा था कि मुझे वह सुंदर सा बना देना तो चलो इनको सुंदर बनाई रहे हम है अब देखे अब हमें क्या करना है अब हमें करना है बेकिंग अंडर आय एरिया पर अपने क्लाइंट को बोलो कि ऐसे थोड़ा सा उपर करके देखे उपर करके रखे मतलब और यहां पर ट्रांसलोसिन पावडर से में थोड़ा सा यहां पर अंडर आय एरिया में बेकिंग क जो कवरिज होती है वो ट्रांसलूसिन पाउडर से ज्यादा होती है ठीक है आप देख सकते हो इसके बाद थोड़ा सा एक्स्ट्रा मैंने ट्रांसलूसिन पाउडर लिया है और इसको इस तरीकी से अंडर आय एरिया में छोड़ दिया है ताकि अभी मुझे आय का वर्प करना ठीक है ठीक है अब थोड़ा थोड़ा पाउडर से हम पूरे फेस पर ही थोड़ा सा सैट कर देते हैं ताकि बाइ चंस हमारा हाथ या फिंगर हमारे पेस पर लगे आय Springs पर लगे तो वहाँ पर निशान न पड़े ठीक है अब हम क्या करेंगे आई बैस मनाएंगे आई बैस चाहता और मैं जबरदस्ति उसके आइब्रो बनाओं तो ऐसा नहीं करना चाहिए यह जो मेरी मॉडल थी इन्होंने जिस्ट अभी इंटर किया है और इन्होंने अभी तक स्टार्ट किया ही नहीं है आइब्रो बनाना तो मुझे विल्कुल भी अच्छा नहीं लगा कि मैं का जर्प्लाइ करेंगे और काजल अप्लाइ करेंगे उसके बाद इसको अंगिल बरस से हलका सा नहीं कर देंगे तो यह वाला लाइनर जिया जह आना जा बहुत जादा अच्छी लगे तो आपने वीडियो को बहुत जादा शेयर करना है और फटटफट्ट से 100k टारगेट रख रहे हैं सब्सक्राइबर का फॉलवर्स का ठीक है वह करना है अब हम आइब्रोस फिल करेंगे आइब्रोस फिल करने के लिए में से इम वही ब्राउन कलर का प्रॉडक्ट यूज कर रहे हूं देखो आप एक बार यह सारे प्रॉडक्ट लाके रख दोगे न भले ही तोड की शेप देना हो गया लाइना लगाना हो गया तो इसमें आपको बहुत ज्यादा प्रैक्टिस की जरुरत होती है तो सस्ते प्रॉडक्ट आप इस चीज के लिए रख सकते हो ठीक है और जब आपको क्लाइंट का मेकप करने है तो उसके लिए आप अच्छी सी किट बना के कवरेज होगी और साथी साथ में जो आपका क्लाइंट है वो भी आपकी तारिफ करेगा ठीक है इसके बाद आइब्रूस को हलका सा जो हम इस ब्रस की हैल्प से क्लियर करेंगे ताकि कहीं पर कम जादा हो तो वो भी इक्वल हो जाए और यह देखो यह ब्रश यहां पर काम को मिक्स करके बहुत चोटे-चोटे स्ट्रोक में लोवर लैश लाइन पर यहां पर वर्क गया तो यह वाला जो काम है ना जितना आप अच्छे से करोगे आराम से करोगे बहुत ज्यादा प्रेटी लुक देगाई आपको बाद में ठीक है इसके बाद देखेंगे ब्राउ देखेंगे बहुत ही पतला सा तो इसके बाद जिनके आई है बहुत प्रीटी लगने लगी इसके बाद दीखेंगे आई का काम हमारा पर अल्मुश्ट कंप्लीट हो चुकत है अब हम भ्लश करेंगे तो बढ़ार से भी हम पीची कलर का लगाएंगे और इसके बाद यहां करेंगे हम क्या करेंगे अव्हूं सी कि और करेंगे देखो क्या आप्ला मेशी करेंगे किxisikा प्रछा। इनके पतला चाहिए तीक दिछाना के थे नाम कोई नहीं आप अशुर से टेख देए फे इस लिए साथा आप इसलिए हम नोस को अच्छ से कॉंटूर करेंगे ठीक है मतलब आप कई लोग ऐसे करते हैं कि फेस बहुत पतला सा है प्यारा सा है फिर भर भर के कॉंटूरिंग करते हैं तो ऐसे नहीं करना चाहिए जिस चीज की फेस को नीड नहीं है उस चीज को आप इसकी पहर सकते हो यह क्लाइन के फेस को नीड इस चीज की ए ठीक है अब देखें लिप लाइनर हम करेंगे एक डाक ब्राउन क्लों की पैंसिल मेंने लिए ब्राउन भी नहीं है पता नहीं कौन सा कलर है बढ़ डाक कलर है खैर उससे कोई मतलब नहीं होता हमें लिप्स की जो शेप होती है वह थ करते रहो तो फिर मैं भी आप लोग के लिए बहुत अच्छे लोग जो है क्रिएट करके लाया करूंगी और साथी साथ में कॉमेंट में आप लोग यह जरूर बताया करो कि अब मैं कौन सा लुक क्रिएट करूं ठीक है लिप्स्टिक भी यहां पर प्लियूम प्रॉस की य सोना मेकवर भाई पूजा के नाम से मेरा इंस्टाग्राम पेज है वहां पर स्टोरी लगा दूगी मेरे प्रॉडक्ट की ठीक है और एक तो मुझे वीडियो एडिटिंग शूटिंग सारा वर्क खुद करना पड़ता है इस वज़े से मैं लिंक्स नहीं दे पाती हो रही है वही आपको दिखता है ठीक है तो लिपस्टिक लगाओ तो कोसिस करो कि बहुत ध्यान से ठीक है थोड़ा सा भी उपर नीचे हो गया समझो पूरा बेस खराब हो गया ठीक है और इसके बाद ऐलेश करलर से ऐलेश को करेंगे ताकि फॉल्स और रियल वाली आईले हाईलाइटिंग सॉरी हाईलाइटर अप्लाइए करेंगे और यह देख सकते हो तो मुझे ऐसा लगा कि बहुत ज़्यादा नीड नहीं है हाईलाइटिंग की कभी-कभी ऐसा होता है कि आपको मैट फिनिश लुक करना होते तो कोई जरूरी नहीं आपको हाईलाइटर अपन यहां पर दिखाया है और काजल की जगह मैंने वाइट काजल अप्लाइ कर दिये तो कॉमेंट जरूर करना कि आपको यह कैसा लगा इंस्टाग्राम पर तो आप लोगों बहुत अच्छे-च्छे कॉमेंट किये थे इस लूप के लिए और फेस्बुक पर भी तो चेलिए नेक्स्ट लूप में नेक्स्ट टुटोरियल के साथ